हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आप देखने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत लिखे तथा इसके आधार पर इसके आधार पर क्या करना है हमको, उसे ऊर्जा तथा समय के पदों में और कोणीय स्थिति तथा कोणीय संवेग के पदों में हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को क्या करना है, सत्यापित करना है, है ना। तो हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत पहले हमको पढ़ना पड़ेगा क्या है ये, और इसको पढ़ने से पहले हमको दो चीज़ें पता होनी चाहिए कि कण जो होता है इसकी प्रासंगिकता क्या होगी, ये हमको पता करना है, है ना। तो इसकी प्रासंगिकता तो प्रदर्शित करने के लिए सबसे पहले हम जानते हैं कि कण जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, है ना। कौन कौन से कण होते हैं? एक होता है स्थूल कण और एक कण होता है क्या, सूक्ष्म कण, है ना। स्थूल कण किसे कहेंगे? जिसका आकार क्या होता है, बहुत बड़ा होता है। आकार क्या होता है, बड़ा होता है, है ना। जैसे बॉल ले लिया अपन ने, है ना, गाड़ी ले ली, है ना, कंच ले लिया एक छोटा सा, है ना, इतना। तो इसका आकार क्या होता है, बहुत ही अधिक होता है। और सूक्ष्म कण की यदि हम बात करेंगे तो इसका आकार जो होता है वो क्या होता है, बहुत ही छोटा होता है। जैसे सूक्ष्म कण की बात करेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन है, है ना। इलेक्ट्रॉन भी क्या करता है, गति करता है। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या कहलाता है, सूक्ष्म कण कहलाता है। अब यहाँ पर स्थूल कण जिसका आकार बड़ा होता है, इसकी गति और उसकी स्थिति की व्याख्या करने के लिए गति के नियम और गति के समीकरण की सहायता से हम उसको क्या कर सकते हैं, परिभाषित कर सकते हैं। यहाँ पर स्थिति और उसकी गति, गति मतलब उसका वेग होगा, उसका त्वरण होगा और उसका क्या होगा, उस पर बल लगेगा, और है ना, इस टाइप से उसका हम गति की व्याख्या करेंगे। तो गति की व्याख्या करने के लिए गति का समीकरण v equal to U plus A T से हम उसको देखेंगे कि उसका वेग क्या होगा, जिसका आकार क्या है, बड़ा है, उस कण का वेग कितना होगा, उसका प्रारंभिक वेग कितना होगा, उसका त्वरण कितना होगा और उसका समय कितना लगेगा। उसके बाद में उसकी स्थिति को प्रदर्शित करने के लिए s equal to कितना होता है, यू टी प्लस कितना, हाफ ए टी का स्क्वायर, है ना। ये उसकी स्थिति को प्रदर्शित कर देगा कि कितनी दूरी उसने विस्थापित की है, ठीक है। उसके बाद में तीसरा समीकरण क्या होगा, वी स्क्वायर इक्वल टू कितना, यू स्क्वायर प्लस कितना, ट्वाइस ए एस। ये उसकी प्रारंभिक स्थिति ऊर्जा, प्रारंभिक ऊर्जा, इसकी अंतिम ऊर्जा या अंतिम वेग, प्रारंभिक वेग और उसका त्वरण और उसका विस्थापन, इसमें क्या रिप्रेजेंट करता है, संबंध प्रदर्शित करता है। तो कोई भी जो बड़े आकार का जो स्थूल कण है उसकी व्याख्या जो हम गति के समीकरण और गति के नियम की सहायता से हम कर सकते हैं। लेकिन जब हम सूक्ष्म कण जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन, उसकी गति की यदि हम व्याख्या करें तो हम उसको गति के प्रथम समीकरण और गति के द्वितीय समीकरण, तृतीय समीकरण, है ना, मतलब गति के समीकरण और गति के नियम, है ना, इसके सहायता से हम किसी भी इलेक्ट्रॉन की व्याख्या नहीं कर सकते, ठीक है, वहाँ पर न्यूटन का गति का नियम लागू नहीं होगा, ठीक है, मतलब ये इसके लिए क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, है ना। गति का यहाँ पर न्यूटन के जो नियम है, न्यूटन के गति के नियम और क्या समीकरण, ठीक है, ये स्थूल कणों के लिए लागू तो होंगे लेकिन सूक्ष्म कणों के लिए लागू नहीं होगा, है ना। क्योंकि यदि हम इलेक्ट्रॉन की गति की बा, बात करते हैं, है ना, तो इलेक्ट्रॉन यदि क्या हो रहा है, मूव कर रहा है, है ना, ये कैसा है, गतिमान कण है, गतिमान सूक्ष्म कण है, जिसको हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रॉन कहेंगे। तो कोई भी इलेक्ट्रॉन या गतिशील कण के साथ में उसकी क्या होती है, तरंग संबद्ध होती है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन यदि गतिमान होगा तो क्या बनेगा, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा, है ना। गतिमान गतिमान इलेक्ट्रॉन से क्या उत्पन्न होता है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। और इस विद्युत क्षेत्र के परिवर्तित होने से क्या बन जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र बनेगा। क्या बनेगा, चुंबकीय क्षेत्र बनता है। मतलब यदि विद्युत क्षेत्र क्या है, विद्युत क्षेत्र यदि परिवर्तित हो रहा है तो उस परिवर्तित विद्युत क्षेत्र से चुंबकीय क्षेत्र भी क्या होगा, चेंज होता जाएगा, है ना। और जैसे जैसे विद्युत क्षेत्र, जैसे हम बोलते धारा, है ना, धारा को यदि हम बढ़ाते हैं तो वैसे वैसे उसके आसपास चुंबकीय क्षेत्र जो भी है वो बनता है, और उस चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता उसमें बना, उसमें जो धारा उत्पन्न होती है, है ना, तो उस धारा की क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है, उसी के अनुसार वो बढ़ती रहती है, है ना। जैसे हमने देखा था एक परिनलिका के लिए B equal to mu zero N I के रूप में, है ना। तो उस परिनलिका में यदि हम जितनी धारा प्रवाहित करेंगे उसके आसपास उतना ही चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, है ना। और हमने विद्युत चुंबकीय तरंगों में देखा था, विद्युत चुंबकीय तरंगों में देखा था कि यदि ये विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के कैसा होता है, लंबवत होता है, इधर विद्युत क्षेत्र और इधर क्या, चुंबकीय क्षेत्र, यदि एक दूसरे के क्या होता है, लंबवत होता है, तो ये इस टाइप से ये विद्युत क्षेत्र को प्रदर्शित कर रहा है, है ना, वाई डायरेक्शन में, और चुंबकीय क्षेत्र जो है वो जेड डायरेक्शन में प्रदर्शित कर रहा है, तो ये वाई डायरेक्शन में इस प्रकार से और इस प्रकार से, और चुंबकीय क्षेत्र इस प्रकार से है, है ना। तो एक दूसरे के परस्पर लंबवत विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्रों के लंबवत क्या चलती है, एक तरंग चलती है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं विद्युत चुंबकीय तरंग। क्या कहते हैं, विद्युत चुंबकीय तरंग। और ये विद्युत चुंबकीय तरंग हमेशा किसके रूप में चलती है, प्रकाश के वेग से चलती है, है ना। तो कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है वो गतिमान यदि हो रहा है तो वहाँ पर क्या बनेगा, परिवर्ती विद्युत क्षेत्र बनता है। और इस परिवर्ती विद्युत क्षेत्र से क्या बनता है, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र बनता है। जब परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के कैसे होते हैं, नब्बे डिग्री होती है, तो दोनों के लंबवत, दोनों के कंपन दिशाओं के लंबवत क्या चलती है, एक विद्युत चुंबकीय तरंग चलती है, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रकाश कहते हैं, है ना। तो हम मान सकते हैं कि इस प्रकाश को चलने के लिए इलेक्ट्रॉन क्या होना चाहिए, गतिमान होना चाहिए। अब प्रकाश की वेग की यदि हम बात करते हैं तो वेग उसका कितना होता है, three into ten power eight metre प्रति सेकंड होता है। मतलब एक सेकंड में वो कितना चलेगा, तीन लाख किलोमीटर चलेगा। अब यदि हम एक सेकंड में तीन लाख किलोमीटर की बात करते हैं तो वहाँ पर हम इलेक्ट्रॉन की स्थिति को ही प्रदर्शित कर सकते हैं कि एक पर्टिकुलर स्थिति में इलेक्ट्रॉन कहाँ पर होगा, है ना। और उसके वेग को भी प्रदर्शित नहीं करेंगे कि पर्टिकुलर स्थिति पर उसका वेग और संवेग क्या होगा, क्योंकि एक ही समय में वो पल भर में कहाँ चल रहा जा रहा है, तीन किलोमीटर जा रहा है, है ना, तीन किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे इलेक्ट्रॉन जो कि जिसका द्रव्यमान बहुत कम है लेकिन उसका संवेग बहुत ज़्यादा है, वेग बहुत ज़्यादा है, है ना, ठीक है। तो उसकी व्याख्या करने के लिए हम क्या कह सकते हैं कि इस जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जो क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पर मूव कर रहा है, तो इस पैकेट में जैसे हम कहते हैं ना कि प्रकाश यदि किसके रूप में चल रहा है, ऊर्जा के बंडलों के रूप में चल रहा है, किसके रूप में चल रहा है, ऊर्जा के बंडलों के रूप में चल रहा है, जिसमें बहुत सारी तरंगे क्या होते हैं, अध्यारोपित होकर चलती है, है ना? ये परिणामी तरंग है, ठीक है। तो इस परिणामी तरंग में इलेक्ट्रॉन की स्थिति कहाँ पर होगी, है ना, और उसका संवेग कितना रहेगा, ये हम प्रदर्शित नहीं कर सकते, है ना। तो हाइजेनबर्ग ने यही दिया, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत यही है कि हम किसी भी सूक्ष्म स्तरीय कण की स्थिति, है ना, क्या सूक्ष्म स्तरीय कण की स्थिति और उसका संवेग, है ना, क्या पता नहीं कर सकते, वो स्थिति अनिश्चित होती है, निश्चित नहीं होती कि ये पर्टिकुलर स्थान पर उसका संवेग कितना होगा और उसकी आ, स्थिति कितनी होगी। तो उसकी स्थिति और उसके संवेग के मापन में अनिश्चितता या त्रुटि को ही हम क्या कहते हैं, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत कहते हैं, है ना। ठीक है, तो यहाँ पर अपन देखेंगे किस प्रकार से होगा। यह भी बता दिया मैंने कि इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन कण यदि गतिशील होता है तो उससे क्या बनता है, परिवर्ती विद्युत क्षेत्र बनता है, और उस परिवर्ती विद्युत क्षेत्र से परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र बनता है। और जब ये परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र है ना क्या होता है, परस्पर लंबवत होता है, ठीक है, तो उन दोनों के लंबवत क्या चलती है, विद्युत चुंबकीय तरंग चलती है, है ना। और इस विद्युत चुंबकीय तरंग में यदि हम इलेक्ट्रॉन की स्थिति और उसके संवेग को व्यक्त करना चाहे तो वो अनिश्चित होती है, हम पता नहीं कर सकते कि ये पर्टिकुलर टाइम में उसकी स्थिति और उसका संवेग कितना होगा, है ना। तो यही क्या है, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत है, ठीक है। तो अब परिभाषा से देखते किस प्रकार से होगा। पूरा बंद कर दिया।